बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Shabana's kitchen. आज की Recipe में हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही सिंपल Egg toast जो आप नॉर्मली भी बनाते हैं, लेकिन अगर आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके से बनाएं तो खाने वाले का भी इंटरेस्ट डेवलप होता है। तो चलें Recipe स्टार्ट करते हैं। ये मैंने एक एग लिया है और इसमें अब हम ऐड करेंगे चुटकी भर नमक, चुटकी भर लाल मिर्च पाउडर और चुटकी भर ही काली मिर्च। और अब हम इसमें वन टेबलस्पून चॉप्ड टमाटर ऐड करेंगे, वन टेबलस्पून चॉप्ड प्याज और फिर ये बारीक कटी हुई चॉप हरी मिर्च और ये वन टेबलस्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और अब हमने इन सब को अच्छी तरह मिक्स कर लेना है, बल्कि इसको अच्छी तरह फेंट लेना है। और अंडे को अच्छी तरह फेंटने के बाद अब हम एक स्लाइस ब्रेड का लेंगे और इसकी अब हम स्क्वायर में, चकोर में कटिंग करेंगे। और इसकी एक साइड से कटिंग करके फिर हमने इसकी दूसरी साइड से कटिंग करनी है इस तरह। और हमने पूरी ब्रेड को नहीं कट करना, इसका मार्जिन रखना है थोड़ा थोड़ा चारों कॉर्नर से। और ये अब तीसरी साइड इसकी हम कटिंग कर रहे हैं और फिर ये फोर्थ साइड इसकी यानी कि चौथी साइड की कटिंग कर रहे हैं। और फिर इस तरह हमने जो कटा हुआ स्लाइस का पीस है उसको हमने निकाल लेना है, इस तरीके से उसको निकाल लेना है। और ये ब्रेड की कटिंग हो चुकी है और ब्रेड का साइज बिल्कुल एक फ्रेम की तरह लग रहा है। एक पैन में वन टेबलस्पून ऑयल लेंगे और उसमें जो कटा हुआ ब्रेड का फ्रेम है वो डालेंगे, रखेंगे। और फिर उसमें जो हमने अंडा फेंटा हुआ रखा था उसको इस तरह डाल देना है। और फिर उसके बाद जो कटा हुआ पीस है उसको हमने ऊपर इसके यूं लगा देना है और हमने इसको एक साइड से तकरीबन वन मिनट तक कुक करना है। और फिर उसके बाद हम इसको फ्लिप कर देंगे और ये देखें कितना अच्छा कुक्ड हो चुका है। और अब हमने दूसरी साइड से भी इसको तकरीबन वन मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको पकाना है। और फिर इसके बाद थोड़ा वन मिनट के बाद हम दोबारा इसकी साइड चेंज करेंगे ताकि ये दोनों साइड से अच्छी तरह पक जाए और अंडा जो है वो कच्चा ना रहे। और स्लाइस को हल्का हल्का सा प्रेस करते जाएं ताकि ये अच्छी तरह कुक हो जाए और कच्चा ना रहे। और मैंने इसकी साइड भी दोबारा दूसरी चेंज कर दी है। एग ब्रेड रेडी हो चुका है और ये बहुत ही क्विक Recipe है। और जैसे कि सुबह में मॉर्निंग में बहुत कम टाइम होता है और आप इसको बच्चों को स्कूल के लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकते हैं और Breakfast में भी। ब्रेड और ऑमलेट को आप आम रूटीन में भी Breakfast में या बच्चों को स्कूल के लिए लंच बॉक्स में भी देते होंगे, लेकिन अगर आप इसको थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से बनाएंगे तो बच्चे जो नहीं खाते इसको मज़े से और इंजॉय करके खाएंगे कि शायद ये कोई एक नई चीज़ है। आप इस Recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।